हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। अभी बज रहे हैं दिन के 10:15 और मैं किचन में हूं अभी। और इसके पहले आप देख रहे हैं मैंने 100 मिनट पर इंडक्शन करके रखा था और 80 मिनट आपको दिखा रहा है, यानी कि 20 मिनट से मैं काम में लगी हूँ। मैंने भिंडी का भुंजिया बनाया जो कि 10 से 10 मिनट में ही बन गया। और ये आलू परवल की सब्ज़ी लगभग बन गई है, 5-10 मिनट इसमें और भी समय लगेंगे। इनको आज ऑफिस लेट से जाना है, 10:45 बजे के आसपास निकलना है। और सुबह जो हम लोगों का जिस तरह से रूटीन है, योग वगैरह करके नाश्ता हम लोगों का हो गया, चाय हो गया, अब खाना की तैयारी में लगे हुए हैं। तो ये भिंडी का भुंजिया हमने बनाया है, आलू परवल की सब्जी, और अभी बनाऊंगी अरहर की दाल, चावल, रोटी, सब कुछ, क्योंकि टिफ़िन भी देना होता है। तो ये देखेंगे इस तरह से परवल की सब्ज़ी भी पक गई है लगभग। और मैं कोई भी सब्ज़ी बनाती हूँ उसमें आलू बॉयल करके देती हूँ। अगर इस तरह से आप आलू दीजिएगा तो सब्ज़ी बिल्कुल ग्रेवी आपको दिखेगा और तेल भी इसमें कम लगता है। तो इस तरह से मेरा परवल का सब्ज़ी, आलू परवल की सब्ज़ी भी बन गई है और भिंडी का भुंजिया भी। अब मैं लगे हाथ इसमें दाल चढ़ा दूँगी और अभी जो है दाल कुकर में ही मैं इसको तेल में फ्राई करूँगी, क्योंकि आज सुबह सुबह मेरा गैस ख़त्म हो गया। अब मुझे सारा चीज़ जो है इंडक्शन में करना है। अब उन्होंने फ़ोन तो किया है लेकिन पता नहीं कब आएगा, तो इंडक्शन में एक एक करके मैं कर रही हूँ। इसी कुकर में मैंने दाल को फ्राई कर लिया और दाल फ्राई हो जाएगा तो इसमें मैं कुछ भी नहीं डालूँगी, पानी डाल दूँगी, नमक, हल्दी और टमाटर। काफ़ी टेस्टी ये दाल बनता है। खट्टे के लिए आप इमली का भी प्रयोग कर सकते हैं, कच्चे आम का भी प्रयोग कर सकते हैं और टमाटर का भी प्रयोग कर सकते हैं। और अगर धनिया की पत्ती है तो अरहर दाल के लिए धनिया की पत्ती बेस्ट होती है। ये वेजिटेरियन वालों के लिए है जो लहसुन प्याज नहीं खाते हैं, और मेरे सास ससुर लहसुन प्याज सब नहीं खाते हैं, तो मैं मैक्सिमम इसी तरह से दाल बनाती हूँ। और आप लोगों में से कोई भी मेरे चैनल पे पहली बार हैं, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा। आपके सामने में डेली इस तरह से ब्लॉग आते रहेंगे, बिल्कुल शुद्ध ब्लॉग, कोई भी उसमें ऐसा नहीं है कि अलग दिखाएगा। जो मैंने किया है वो मैं आपको दिखाती हूँ। तो और प्लेलिस्ट में अगर आप जाइएगा तो उसमें आपको हर तरह के वीडियो मिल जाएंगे देखने को। अब देखिएगा मैंने यहाँ पर दाल चढ़ा दिया है, चावल भी चढ़ाना बाकी है। तब तक मैं आटा मिला कर रख दूँगी, क्योंकि आटा जब थोड़ा सा फूल जाता है तो उसका रोटी बहुत अच्छा बनता है। और आज जिस तरह मैं इस पर रोटी बनाने वाली हूँ तो पता नहीं रोटी फूलेगा भी या नहीं फूलेगा, क्योंकि तवे पर हम लोग कभी रोटी नहीं फुलाते हैं। हम लोग जब भी फुलाते हैं गैस में ही फुलाते हैं, तवे पर रोटी नहीं फुलाते हैं। तो ये देखेंगे दाल भी बन के तैयार हो गया है और कितना अच्छा दिख रहा है, जबकि अभी किसी प्रकार का इसमें कोई तेल मसाला ऐड नहीं हुआ है। अब मैं दाल उतारने के तुरंत बाद चावल चढ़ा दूंगी और इसमें अंदाजे से जितना पानी चाहिए उतना पानी डाल दूंगी। और इसके बाद मुझे अभी क्या और एक झमेला लगा था, आज बस परेशानी ही परेशानी का सामना करना पड़ रहा है।
अब मैंने वो जो होता है नॉन स्टिक उतार निकाला, मैंने ये जो है तड़का पिन इसको निकाला। अब इसका बेस इतना ज़्यादा इंडक्शन बेस था नहीं, मुझे लगा कि हो जाएगा गर्म, क्योंकि ग्लास वगैरह भी इस पर वगैरह भी रख देती हूँ तो गर्म हो जाता है, तो मुझे लगा गर्म हो जाएगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। तब फिर लास्ट में मैंने उसको प्लेट में गर्म करके दाल में तड़का लगाया है, इस तरह से आप देख रहे हैं। उधर मेरा चावल भी हो गया, 7 मिनट में चावल हो जाता है। मीडियम फ्लेम पर मैं रख देती हूँ, मीडियम हीट पर। और इस तरह से मैं दाल में भी तड़का लगा लूँगी और लगे हाथ मैंने तवा भी चढ़ा दिया, जिससे कि लगे हाथ मैं रोटी भी बना लूँगी। मैं बिल्कुल काम को किचन से निपटा कर ही निकलती हूँ, काम के दौरान मैं कोई भी तीसरे काम में दिमाग नहीं लगाती हूँ, इसीलिए मेरा कोई भी काम बिल्कुल जल्दी हो जाता है। पहले मैं भी ऐसा करती थी, या मैं दीदी लोग को देखती हूँ अगर काम कर रही है, थोड़ा सा टीवी देख रही है, थोड़ा सा मोबाइल चला रही है, इससे क्या होता है हर तरह का काम कंप्लीट नहीं हो पाता और बिखरा बिखरा सा लगता है। लेकिन मैं एक काम एक साथ कंप्लीट कर देती हूँ। और यहाँ पर मैं खाना लगा देती हूँ इनका, क्योंकि अब लगभग 11:35 हो गया है, 11:35-40। तो ये दाल चावल सब्जी भुंजिया आपने देख लिया। और जब तक वो खाना खाएंगे मैं जल्दी जल्दी रोटी बनाकर टिफ़िन तैयार कर दूँगी। और ये जो आप देख रहे हैं पोटैटो क्रशर, इससे मैंने सोचा इससे रोटी फुलाऊंगी, क्योंकि पहला रोटी है और रोटी को जो है पलटने के बाद रोटी डालकर भी दबाने से फूलता है, कपड़े डालकर भी दबाने से फूलता है, लेकिन मेरे पास ये एक्सपीरियंस नहीं था, तो मैंने ये पोटैटो प्रेशर रखा था, इसको पोटैटो क्रशर, इससे फुलाने के लिए। तो देखते हैं रोटी तो फूल रहा है, अच्छे से फूल रहा है। तो इस तरह मैंने रोटी बना लिया जल्दी जल्दी। और रोटी बनाने के बाद काम तो अभी आप समझ सकते हैं काफ़ी पड़े हुए हैं काम। और चूँकि मैंने नहा कर जो है नाइटी पहन लिया था, नाइटी पहन कर ही मैं खाना बना रही हूँ, क्योंकि किचन में से निकलने के बाद बिल्कुल हालत ख़राब हो जाती है। एप्रॉन मैंने नहीं पहना था, उसके बाद मैंने ड्रेस चेंज किया था। तो मैं अब यहाँ पे जल्दी जल्दी रोटी बना लूँगी। रात का कुछ दूध है, उस दूध को चढ़ाकर और मैं किचन से बिल्कुल निकल जाऊँगी, क्योंकि अभी रोटी बन रहा है, इनको मैंने खाना दे दिया है। मैं टिफ़िन पैक करूँगी, ये ऑफिस के लिए निकलेंगे, उसके बाद मैं खाना खाऊँगी, बाबू को खाना दूँगी, फिर तब जाके मैं किचन में आऊँगी। तो चलिए देख लेते हैं, रोटी तो अच्छे से फूल रहा है। तो dear अभी बज रहे हैं दिन के 11:15 और अभी जस्ट मैंने अपना खाना खाया है, वो ऑफिस चले गए हैं और अभी तो किचन का काम उसी तरह पड़ा हुआ है। मैंने उनको खाना दिया और टिफ़िन पैक किया, वो गए। उसके बाद चूँकि मेरे भी खाने का समय हो गया था, 11 सवा 11 बज रहा था, मैंने भी अपना खाना खाया।
और आज तो आपने देखा ही, थंबनेल पढ़ा तो आपको पता चल ही गया होगा, खाना बनाते बनाते ही अचानक से गैस ख़त्म हो गया। हालांकि इन्होंने गैस वाले को फ़ोन किया, लेकिन जब तक वो आते पहुंचाते तब तक इतना समय लगता है, इसीलिए सारा चीज़ इंडक्शन पर ही मुझे बनाना पड़ा, एक एक करके सारा चीज़ जो कि आपने देखा। और जो रोटी मैंने बनाया वो उस तरह हम लोग जब भी रोटी फुलाते हैं तो गैस में ही फुलाते हैं, उस तरह तवा पर फुलाकर कभी हमने नहीं खाया है। और पहली बार उस तरह मैंने तवा पर फुलाया, कुछ फूल भी रहे थे, कुछ नहीं भी फूल रहे थे, लेकिन जो चूँकि हम लोगों को गैस में पकाने का आदत है। तो अभी दूध भी आ गया है, हमें दूध भी चढ़ाना है। और कुछ काम होता है क्या कि कई लोगों में ऐसा होता है, आप लोगों में से कई लोग ऐसे होंगे कि होता है पूरा किचन साफ़ कर दें फिर हम किसी काम को शुरू करें। लेकिन मेरे अंदर क्या होता है कि अगर मान लीजिए कोई सीरियल देखने में या कोई दूसरे काम को करने में मुझे समय लग गया और मुझे रात का खाना बनाना है और दूसरे काम में व्यस्तता के कारण अगर मैंने दिन का बर्तन नहीं धोया है, रखा हुआ है, तो मैं क्या करती हूँ, सबसे पहले मैं किचन जाती हूँ, गैस को साफ़ करती हूँ, एक कढ़ाई साफ़ करती हूँ, सब्जी को चढ़ा देती हूँ गैस पे, उसके बाद फिर से मैं किचन की सफाई में लगती हूँ, चाहे मुझे बर्तन धोना हो, गैस साफ़ करना हो, क्योंकि उधर पकते भी रहेगा। तो वही अभी मुझे करना है। गैस किचन तो अभी बिल्कुल गंदा पड़ा हुआ है और दूध भी आ गया है, तो मुझे दूध भी गर्म करना है और किचन को भी साफ़ करना है। तो चलिए देखते हैं कैसे हम पहले क्या करते हैं। तो और इसके बाद मुझे एक वीडियो और भी शूट करना है, जो मैंने अमेज़ॉन से सामान मंगाया है, तो आप लोगों को दिखाना है वो क्या सामान था नहीं था। तो अभी पहले किचन को कंप्लीट कर लेते हैं। हालांकि हर दिन मैं 11 से 11:30 तक किचन का काम बिल्कुल कंप्लीट कर देती हूँ, लेकिन आज उनको लेट से ऑफिस जाना था, 10:45 बजे के आसपास निकलना था, तो शुरू से सारा काम लेट से ही हो रहा था। तो आज तो किचन से निकलते निकलते मुझे लगता है कि 11:45 के आसपास तो हो ही जाएगा। तो चलिए अब किचन में मिलते हैं। अब यहाँ पर मैं किचन आ गई हूँ और ये जो सिलेंडर आया हुआ था, सिलेंडर को मैं बिल्कुल अच्छे तरीके से धो लूँगी। और ये जो स्कॉच वाइट होता है, स्क्रबर जो होता है, उसको मैं दो रखती हूँ, एक सिलेंडर वगैरह धुलने के लिए। तो सिलेंडर को मैंने अच्छे से धुल लिया, चूँकि मैंने यहाँ पर फास्ट किया हुआ है और वीडियो को थोड़ा सा काटा हुआ है। अगर पूरा डिटेल दिखाते तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाता। और सिलेंडर को धोने के बाद मैंने सिलेंडर लगा दिया और दूध चढ़ा दिया, जबकि अभी मेरे किचन के काम उसी तरह हैं, आप देख लीजिए जिस तरह मैं छोड़कर अभी गई हूँ। अब उधर दूध होते रहेगा, जितने देर में दूध गर्म होगा उतने देर में ये सारा काम, मैं सारा बर्तन वर्तन जितना भी है पूरा स्लैब्स पूरा किचन में साफ़ कर दूँगी। उसके बाद मैं सीधा, अभी तो मैं 15 मिनट पहले मैंने बाबू को खाना खिलाया है, तो ये देखेंगे आप रात का जो मैंने दूध चढ़ाया था अभी मैंने उतारा। और अब बाबू तो 1-1.5 घंटे के बाद ही बॉर्नविटा पिएगा, तो अब तो अभी लगे हाथ मैंने दूध भी चढ़ा दिया। तो अभी 2-3 घंटे के लिए किचन से मैं बिल्कुल दूर रहूँगी, बस एक बार बॉर्नविटा के लिए आऊँगी। तो अगर trick से कोई भी काम किया जाए और बिल्कुल तारतम्यता से, तो आपके पास काफ़ी समय बच सकता है।
काफ़ी समय बच सकता है। और आज जो है मैंने कपड़ा धुलने का वीडियो शूट नहीं किया क्योंकि थोड़ा सा मैंने कपड़ा धुला था, थोड़ा सा मेरे हस्बैंड ने धुल दिया था और वीडियो भी बड़ा हो जाता है। और लगातार 2-3 दिन से मैं आपको वो चीज़ दिखा रही हूँ, तो एक ही चीज़ रोज़ रोज़ अच्छा नहीं लगता है। तो बर्तन लगातार बढ़ जाते हैं, मतलब नाश्ता का, खाना का, चाय भी जाते आते एक बार वो पी लिए थे, तो आप देखते हैं बर्तन तो ढेर लग जाता है। और इस तरह मेरा सारा बर्तन धुल गया। अब जो है ये नॉन स्टिक कढ़ाई, तवा जो भी है, इसको धुलने में बिल्कुल सावधानी बरतनी होती है। तो यहाँ आप देख रहे हैं बिल्कुल सॉफ्ट वाला स्पॉन्ज चाहिए, जो कि मेरे पास नहीं था, अभी कहीं कुछ मिल नहीं रहा है, दुकान में जो होता है वही लेना पड़ता है। तो ये ब्यूटी ब्लेंडर को मैंने काटा था, जो कंटूर करने के लिए भी बिल्कुल यूजफुल होता है। मैंने किसी वीडियो में आपको शायद बताया है, नहीं बताया तो मैं आपको बताऊंगी, क्योंकि हमारे इस चैनल पर मेकअप से भी रिलेटेड वीडियो आते रहते हैं। तो एक बार प्ले लिस्ट ज़रूर चेक करिएगा, आपको आपके लायक वीडियो मिल जाएंगे। तो उसी से मैंने सारे नॉन स्टिक कढ़ाई, तवे को साफ़ कर लिया। और ये जो अब बचा है ये स्क्रबर वगैरह, उसको मैं गर्म पानी में अभी ही लगे हाथ धुल लूँगी। 2 दिन में कम से कम, मन तो करता है इसको रोज़ धुलने का, लेकिन रोज़ ये संभव नहीं हो पाता है। रात में तो मैं बिल्कुल ठंडे पानी में ही सर्फ डालकर धो देती हूँ, लेकिन दूसरे दिन मैं इसको बिल्कुल गर्म पानी में सर्फ डालकर इसको साफ़ करती हूँ। और नॉन स्टिक बर्तन में काम करने में जितना आनंद आता है, धुलने के समय उतनी ही सावधानी बरतनी पड़ती है। अभी आप देखेंगे ये किचन की खिड़की को मैंने खोला और देखिए किचन में किस तरह से लाइट हो गया। यही प्रॉब्लम है मेरे किचन में, बिल्कुल सीधा लाइट आती है। वैसे तो किचन बहुत अच्छा है, लेकिन ये सूट के लिए थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है। और अब मैं कपड़ा उठाने आ गई हूँ और अभी लगभग आपके 12:30 बज रहे हैं। और ये देखेंगे मौसम, हवा चल रही है, बिल्कुल आकाश में बादल छाया हुआ है, जैसे लगता है बारिश होगी, कब बारिश होगी। ये ड्रेस मैंने पहना था कल, यानी कि शनिवार को, और आज ये रविवार का मैं आपको वीडियो दिखा रही हूँ। तो ये कपड़े अभी भी थोड़ा गीले हैं, तो इसको मैं यहीं पर छोड़ दूँगी। और जो कपड़े सूख गए हैं उसको हटाकर, और बाबू का कपड़ा काफ़ी जमा हो गया है 2-3 दिन का, तो बाबू का मैक्सिमम कपड़ा जो है हैंड वाश ही करना पड़ता है, उसका कपड़ा हैंड वाश ही करते हैं। तो अब बाबू के सारे कपड़े को यहाँ पर डाल देंगे और बाबू भी यहीं पर पीछे पीछे घूम रहा है। वो जहाँ जहाँ मैं जाऊँगी वही काम करता है, बस किचन में किसी तरह डरा के डांट के उसको मैं किचन में जब तक रहती हूँ तब तक मैं बाहर रखती हूँ कि ये गर्म है वो गर्म है, बच्चा है कुछ छू देगा, इसलिए मैं उसको किचन से बाहर रखती हूँ। लेकिन भी बालकनी है तो मैं कपड़े डाल रही हूँ, बाबू सब में चूटा लगा रहा है। और इसके साथ ही आज मेरे दोपहर 12:30 बजे तक का सारा काम कंप्लीट हो गया। अगला ब्लॉग ज़रूर देखिएगा। अगले ब्लॉग को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मैं वीडियो डालूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुँचे। और अगले वीडियो ब्लॉग में मैं प्रयास करूँगी वॉल स्टिकर वगैरह लगाने का, काफ़ी अच्छा अच्छा ब्लॉग आपके सामने में आएगा। तो आज दीजिए हमें इजाज़त, मिलते हैं आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।